जय माता दी दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2025 में लगने वाले पहले सूर्य ग्रहण के बारे में। इस साल 2025 में pahla surya grahan kab lagega और यह सूर्य ग्रहण कहां-कहां दिखाई देगा, किन-किन देशों में दिखाई देगा, क्या यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई देगा, साथ ही इसके समय की भी बात करेंगे कि सूर्य ग्रहण लगने का सही समय क्या होगा एवं इसका सूतक काल लगने का सही समय क्या होगा। संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो में हम आप लोग को देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल बटन को प्रेस कर लेंगे। इससे यह होगा कि आने वाले इसी तरह के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाए। आपको बता दें कि साल 2025 में चार ग्रहण लगेंगे, दो सूर्य ग्रहण और दो चंद्र ग्रहण। जिसमें पहला सूर्य ग्रहण की बात करें तो साल 2025 का pahla surya grahan है वो 29 मार्च को लगने जा रहा है। इस दिन चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि होगी। यह सूर्य ग्रहण आंशिक सूर्य ग्रहण होगा। बात करें इस सूर्य ग्रहण के सही समय की तो भारतीय समय अनुसार यह सूर्य ग्रहण दोपहर दो बजकर बीस मिनट पे शुरू होगा और शाम छह बजकर तेरह मिनट पे समाप्त होगा। बात करें यह सूर्य ग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा तो यह सूर्य ग्रहण विशेष रूप से Bermuda, Barbados, Denmark, Australia, Belgium, उत्तरी Brazil, Finland, Germany, France, Hungary, Ireland, Morocco, Greenland, Canada का पूर्वी भाग, लिथुआनिया, हॉलैंड, पुर्तगाल, उत्तरी रूस, स्पेन, सूरीनाम, स्वीडन, पोलैंड, पुर्तगाल, नॉर्वे, यूक्रेन, स्विट्जरलैंड, इंग्लैंड और अमेरिका के पूर्वी क्षेत्र आदि जगहों पे दिखाई देगा। यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए इसका कोई धार्मिक प्रभाव भारत के लिए माना नहीं जाएगा। साथ ही इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। लेकिन जिन जिन देशों में यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा वहां सूर्य ग्रहण के नियम और सूतक काल के नियम संपूर्ण नियम मान्य होंगे। बात करें सूतक काल की तो सूतक काल जो है सूर्य ग्रहण में जब सूर्य ग्रहण लगता है तो उसका सूतक काल सूर्य ग्रहण शुरू होने के 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है और सूर्य ग्रहण के साथ ही समाप्त होता है। तो बता दें कि सूर्य ग्रहण के दौरान कुछ खास बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे सूर्य ग्रहण के दौरान कुछ काम करने से बचना चाहिए, जैसे कि बाहर जाना, खाना बनाना, खाना खाना और सोना। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को खास ख्याल रखना पड़ता है। सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्यदेव का ध्यान करते हुए मंत्रों का जाप करना चाहिए, उच्चारण करना चाहिए। सूर्य ग्रहण से पहले सभी पानी के बर्तन में दूध और दही में कुश या तुलसी या दूब धोकर डाल देना चाहिए। हाँ, ध्यान रखें कि तुलसी की पत्तियां आपको सूतक लगने से पहले ही तोड़ के रख लेना है।
इसके बाद आपको बता दें कि सूर्य ग्रहण जब समाप्त हो तो स्नान करना चाहिए, मंदिर में गंगाजल का छिड़काव करना चाहिए और दान स्वरूप कुछ न कुछ अवश्य निकालना चाहिए। दान करने से सूर्य ग्रहण का जो दुष्प्रभाव है वो कम हो जाता है। तो ये मैंने आपको बता दिया कि साल 2025 का जो पहला सूर्य ग्रहण है वो कब लगेगा और किन किन देशों में दिखाई देगा, क्या भारत में दिखाई देगा, ये संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो में हम आप लोग को दिए। साथ ही सूतक काल की भी बात किए। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।